Welcome to mcq channel class 8 english chapter 2 है the tsunami. आज हम करेंगे इसके mcq क्वेश्चन, तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। आई होप चिल्ड्रन आपने वीडियो को लाइक कर दिया है और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो सो that आपको हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहे। क्वेश्चन नंबर 1 देखिए, the tsunami came on 26 दिसंबर, तो 26 दिसंबर को आई थी, लेकिन ईयर कौन सा था याद रखना, मैं लास्ट में पूछूंगा। ईयर था 2004, तो राइट आंसर है A. The tsunami hit areas of dash and dash. जो tsunami आई थी 2004 में, उसने कौन-कौन से एरियाज को हिट किया था, प्रभावित किया था? तो इसका राइट आंसर है थाईलैंड एंड साउथ इंडिया, यानी कि थाईलैंड को, यहां आ गया थाईलैंड, और साउथ इंडिया मतलब इंडिया का जो साउथ सदर्न पोर्शन है वो south India. The tsunami came because of earthquakes under the dash. Children आपने अर्थक्वेक सुना होगा, अर्थक्वेक मतलब भूकंप, जिसकी वजह से धरती हिल जाती है। लेकिन आप जान के सरप्राइज्ड होगे कि जो समुंदर होता है उसके अंदर, ओशियन होता है उसके अंदर भी अर्थक्वेक्स आ जाते हैं। तो ये जो अर्थक्वेक आया था किसके अंदर आया था? इंडियन ओशियन के अंदर। तो राइट आंसर क्या है? Indian Ocean. Did Ignatius anticipated to be a tsunami? क्या इग्निशियस ने ये अंदाजा लगा लिया था कि ये tsunami होगी? तो आंसर है नो, उसने ऐसा कोई अंदाजा नहीं लगाया था। Who was Sachin? Sachin कौन था? तो चिल्ड्रन आप यहां देख सकते हो सचिन एक पुलिसमैन था। Who all did Ignatius manage to save along with himself? Ignatius ने अपने साथ-साथ और किसको बचा लिया? इग्निशियस के जो 3 बच्चे थे उसने अपने आप को भी बचा लिया अपनी सूझबूझ से, और उसके जो 3 बच्चे थे उसने उसको भी बचा लिया। Who did Sanjeev try to save? जो संजीव था उसने किसको बचाने की कोशिश की? उनके गेस्ट हाउस में जो कुक था उसकी जो वाइफ थी उसको बचाने की संजीव ने कोशिश की। तो राइट आंसर होगा guest house cook wife. Children आप यहां पे देखिए mcq चैनल के साइड में मैंने लिखा हुआ है इंग्लिश बाबा। तो आपका फेवरेट जो इंग्लिश बाबा चैनल है उसी का ये दूसरा चैनल है mcq चैनल। इस चैनल पे आपको क्लास 6 से लेके क्लास 12 तक हर सब्जेक्ट के mcq क्वेश्चंस मिल जाएंगे। तो अभी आप mcq चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो, जैसे आपने इंग्लिश बाबा चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है, और आप लोगों के प्यार से और सपोर्ट से हमें mcq चैनल के लिए भी सिल्वर प्ले बटन मिल गया है। Next question, was he able to save him और हर? क्या ज-, अभी हमने यहाँ पे देखा था कि जो स-, संजीव है उसने बचाने की कोशिश की थी कुक की वाइफ को, क्या वो उसको बचा पाया? तो आंसर है नहीं, क्योंकि जो वेव्स हैं वो बहुत ज्यादा तबाही लाने वाली थी।
Who was John? John कौन था? जॉन था गेस्ट हाउस का कुक। जो गेस्ट हाउस में जो कुक था, जो खाना बनाता है, वो था। Did Meghna's family manage to stay alive? क्या मेघना, मेघना की फैमिली अलाइव मतलब जिंदा बच पाई? तो आंसर है नहीं, वो भी मर गए थे इस तबाही में। What did मेघना hold to in the water? Children आपने सुना होगा डूबते को तिनके का सहारा, तो उसको एक टूटा हुआ दरवाजा डोर मिल जाता है लकड़ी का, वो उस पर लटक जाती है। How many times did मेघना see the relief helicopter? Children relief helicopters क्या होते हैं? जब कोई तबाही आ जाती है, नेचुरल कैलेमिटी आ जाती है, तो जो भी उस कंट्री की, उस जगह की जो फोर्स होती है वो आपको बचाने के लिए आती है। तो जो रिलीफ हेलीकॉप्टर्स है वो कई बार उसने देखे, कितनी बार देखे थे? 11 टाइम्स, 11 बार। Did the relief helicopter rescue her? तो जो मेघना को बचाने आए थे रेस्क्यू, अ, हॉस्पिटल हेलीकॉप्टर, क्या वो उसको बचा पाए? नहीं, क्योंकि उनको वो बहुत ऊंचाई पे उड़ रहे थे और मेघना कहीं बहुत छोटी सी, तो वो मेघना को देख ही नहीं पाए। For how many days was she stuck in the water? मेघना जो है पानी में कितने दिनों तक अटकी रही? 2 दिन तक। मतलब वो जो लकड़ी का जो बोर्ड था दरवाजे जैसा, उसी पे वो ऊपर वो फ्लोट करती रही। गाइज अभी तक आपने इस वीडियो को एक लाइक नहीं किया तो प्लीज यार एक लाइक कर देना। आपके एक लाइक से, एक सब्सक्राइब से बहुत मोटिवेशन मिलता है। मैं 3 तक काउंट करूंगा, प्लीज चिल्ड्रन वीडियो को लाइक कर देना। 1 2 3। आई होप चिल्ड्रन आपने वीडियो को लाइक कर दिया है, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया। Thank you guys. How was she rescued? मेघना कैसे बची? Brought to the shore by a wave. Children कई बार आपने समुंदर की लहरें देखी होंगी या वीडियो में देखा होगा, कई बार समुंदर में ऐसी लहरें आती हैं जो सामान को, बोतल वगैरह को किनारे पे ले आती हैं। तो एक ऐसी लहर आई और वो उसको किनारे पे ले आई और उसकी जान बच गई। How old was मेघना? मेघना वॉज 13 ईयर्स ओल्ड, 13 साल की बच्ची थी। How old was Almas? अब एल्मस की कहानी है। एल्मस कितने साल की थी? 10 साल की थी। एल्मस फादर हैड ए, एल्मस के पापा का क्या था? एक पेट्रोल पंप था। Where did Almas live? Almas कहाँ रहती थी? वो रहती थी पोर्ट ब्लेयर में। Almas mother and aunts stood clinging, जो उसकी मम्मी थी और उसकी जो आंटियां वगैरह थी, जब इतनी तेज हवाएं चलने लगी, तबाही मचने लगी, पानी आ गया, तो उन्होंने कुछ मिला नहीं, तो उन्होंने leaves of coconut trees, coconut trees लगे रहते हैं बीच पे बहुत ज्यादा, तो उसकी जो लीव्स होती हैं बड़ी-बड़ी, उन्होंने वो पकड़ ली बचने के लिए। एल्मस क्लाइम्ड ऑन ए, एल्मस को एक लॉग यानी कि लकड़ी का एक टुकड़ा सा मिल गया था और वो उस पर बैठ गई। एल्मस फेंटेड, फेंटेड का मतलब होता है चिल्ड्रन बेहोश हो जाना, ठीक है। When she woke up she was in a dash, और जब उसकी आंखें खुली तो उसने अपने आप को कहाँ पे पाया? उसने देखा कि वो एक हॉस्पिटल में, मतलब उसकी जान बच गई।
The little girl does not want to talk about the incident with anyone, क्योंकि वो जो घटना थी वो इतनी ज्यादा भयानक थी, डराने वाली थी कि वो किसी के बारे में भी, किसी से भी उसके बारे में शेयर नहीं करना चाहती। शी इज स्टिल ट्रॉमेटाइज्ड, वो अभी भी मतलब एक सदमे में है। हु इज शी? यहाँ किसकी बात हो रही है? एल्मस की बात हो रही है। Where did Smith family actually belong to? जो स्मिथ की फैमिली थी वो कहाँ से बिलोंग करती थी? इंग्लैंड से। They were celebrating Christmas at beach resort. तो चिल्ड्रन, जो क्रिश्चियंस का फेस्टिवल है जो 25 दिसंबर को आता है, वो बीच पे समुंदर के किनारे क्या कर रहे थे? सेलिब्रेशन कर रहे थे। किसका? क्रिसमस का। ठीक है, रिजॉर्ट इन कहाँ पे कर रहे थे? सदर्न थाईलैंड में। Which member of the Smith's family recognised it was a tsunami? तो लोगों को पता ही नहीं चला कि भाई सुनामी आने वाली है, वो तो मजे कर रहे थे। लेकिन जो टिली थी उसने, उसको याद आ गया एक ज्योग्राफी का लेसन जो उसके टीचर ने पढ़ा हुआ था, और उसने सबको वार्न कर दिया कि यहाँ से हटो, और न केवल उसने अपनी जान बचाई, वहां पे जो और लोग थे उनकी भी जान बच गई। The family took refuge in, और जैसे ही बहुत सारा पानी आया तो बीच के पास जो होटल बना हुआ था वो सब उस होटल में चले गए और उसके थर्ड फ्लोर पे चले गए, क्योंकि पानी बहुत था, तब जाके उनकी जान बची। तो राइट आंसर है third floor of a hotel. Before the giant wave slammed into the coast in India and Sri Lanka, dash seemed to know what was about to happen. जब तक तबाही स्टार्ट भी नहीं हुई थी, सुनामी की लहरें आई भी नहीं थी, किसको पहले से ही पता चल गया था? एक तो जो वाइल्ड एंड डोमेस्टिक एनिमल्स हैं, जो वाइल्ड और डोमेस्टिक एनिमल्स, तो इस चैप्टर में ये बताया गया है कि जो जानवर होते हैं उनके पास कुछ ऐसी पावर होती है, उनके पास कुछ ऐसा सिक्स सेंस होता है कि वो जमीन में होने वाले हलचल को या आने वाली सुनामी को पहचान लेते हैं, और उस दिन वो वहां पे गए नहीं, जिसकी वजह से बहुत कम जानवर मरे। Next, what was the reason behind very few animals being victims of the tsunami? Question पूछ रहा है ऐसा क्या हुआ कि आ-, इंसान लोग तो बहुत सारे मर गए लेकिन जानवर बहुत कम मरे। तो पहला रीजन तो ये है, they possess a sixth sense that helps them predict. इनके पास एक ऐसी पावर होती है, ऐसी इंट्यूशन पावर होती है कि ये अनुमान लगा लेते हैं, पहले ही प्रिडिक्ट कर लेते हैं कि कुछ अनहोनी होने वाली है। दूसरा, they have acute hearing abilities. हमारे पास, इंसानों के पास जो कान है उनकी कुछ लिमिटेशन है, लेकिन जानवरों के जो कान होते हैं वो इतने ज्यादा सेंसिटिव होते हैं कि वो अलग तरह की आवाजों को भी पहचान सकते हैं। तो राइट आंसर होगा both A and B.
Next question, what did the dogs in Galle do? Galle एक जगह का नाम है चिल्ड्रन, तो वहां पे डॉग्स ने क्या किया? Refuse to go for a run, उन्होंने जाने से मना कर दिया। और manage to save the man's life too. जैसा कि अभी हमने पढ़ा था जानवरों के पास कुछ ऐसी एबिलिटी होती है कि उनको पहले से ही पता चल जाता है, तो राइट आंसर होगा ए एंड सी। चिल्ड्रन इस लास्ट क्वेश्चन का आंसर आप मुझे दोगे कमेंट सेक्शन में, देखूंगा कितने बच्चे राइट आंसर देंगे। मैंने स्टार्टिंग में बताया था और आपसे पूछा था कि मैं पूछूंगा लास्ट में। The tsunami came on 26 दिसंबर को तो आई थी, लेकिन ईयर कौन सा था? 2004, 2005, 2002 या 2001? आप चाहो तो अपने आंसर में कमेंट में ए, बी, सी या डी लिख देना, मैं समझ जाऊंगा। सो आई होप मेरा ये छोटा सा वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.